Back to new video All India Competitive Exam Preparation आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। तो आज की वीडियो में हम करेंगे जिला कुल्लू की basic knowledge के basic knowledge के बारे में बात। तो जिला कुल्लू का ज़िले के रूप में गठन 1 नवंबर 1966 में हुआ था, जिसका जिला मुख्यालय जी कुल्लू है, जिसमें कि जिला कुल्लू में चार उपमंडल आते हैं और पाँच विकास खंड जो हैं जिला कुल्लू में स्थित हैं। पाँच तहसील जिला कुल्लू के अंदर आती हैं और दो उप तहसील जो है इसके अंडर आती हैं। कुल गाँव जो है एक सौ बहत्तर जो है कुल गाँव हैं और 204 जो है ग्राम पंचायत स्थित हैं। और विधानसभा क्षेत्र कुल्लू जिला में चार विधानसभा क्षेत्र हैं और क्षेत्रफल की दृष्टि से कुल्लू ज़िले का क्षेत्रफल पाँच हज़ार पाँच सौ तीन किलोमीटर वर्ग किलोमीटर वर्ग आएगा यहाँ पे, वर्ग किलोमीटर जो है क्षेत्रफल है। सो गाइस, वीडियो कैसी लगी आप सभी को? वीडियो में, वीडियो के एंड तक बने रहें। अभी हम इसी वीडियो में जो है ज़िला Kangra की जो है ज़िला Kangra की basic knowledge के बारे में बात करेंगे। तो ज़िला Kangra की ओर बढ़ें तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ज़िला भी माना जाता है एक उससे, क्योंकि इसमें जो है और विधानसभा क्षेत्र में तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात ज़्यादा से ज़्यादा या आठ जो है विधानसभा क्षेत्र आते हैं। और इस ज़िला के अंदर अंडर जो है चौदह जो है विधानसभा क्षेत्र आते हैं। तो उस तरीके से जो है यह ज़िला जो है बड़ा भी माना जाता है। सो ज़िला Kangra के बारे में बात करें तो हम ज़िले के रूप में गठन एक नवंबर 1966 को हुआ था और इसका जिला मुख्यालय जो है धर्मशाला स्थित है। धर्मशाला में जो है हमारा शीतकालीन विधानसभा सत्र लगता है तपोवन में, तो वो तपोवन में वे जो है धर्मशाला तपोवन में वो स्थित है। और जिला Kangra में जो है नौ उपमंडल हैं। जिला Kangra में पंद्रह विकास खंड हैं। जिला Kangra में अठारह तहसील्स हैं और आठ उप तहसील हैं। जिला Kangra में जो है कुल 760 ग्राम पंचायतें हैं। जिला Kangra में कुल गांव जो है तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासठ जो है कुल गांव हैं। और जिला Kangra के अंडर जो है विधानसभा चौदह विधानसभा क्षेत्र जो है आते हैं। और जिला Kangra का क्षेत्रफल पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर जो है जिला Kangra का क्षेत्रफल है। सो गाइस, वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए thanks for watching this video. Video को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप तक जो है नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है बहुत जल्द पहुंच सके। सो गाइस, वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए thanks for watching this video. Thanks guys.